दोस्तों, मैं हूं ज़ियाउल हसन और आज हम इस fpv drone को बिल्ड करने वाले हैं। ये एक 5 इंच का professional free style fpv drone है, जिसमें हमें 3 टू 5 किलोमीटर का कंट्रोल रेंज, 10 मिनट का flight time, good quality analogue video feed और 150 किलोमीटर पर आवर का स्पीड मिल जाता है। इस कंप्लीट ड्रोन को बनाने में आप लोगों को 60 से सत्तर हजार रुपए तक का खर्च आएगा। तो आइए बिना देरी किए हम इस ड्रोन को बनाना शुरू करते हैं। इस बॉक्स के अंदर है हमारे ड्रोन का फ्रेम और इस असेंबली गाइड को देख करके हम इस पूरे फ्रेम को असेंबल करेंगे। ये कंप्लीट होने के बाद कुछ इस तरह का दिखता है और इसका नेम है mark four five inch carbon fibre frame. साथ में मैं ईमैक्स का इको टू बाईस जीरो सात सत्रह सौ केवी का बीएलडीसी मोटर यूज कर रहा हूं। ये मोटर 3 से 6 सेल तक के बैटरी को सपोर्ट करता है और 6 सेल के बैटरी में एक मोटर में हमें 1980 ग्राम तक का मैक्सिमम थ्रस्ट मिलता है। मोटर्स को माउंट करने के बाद मोटर के 3 फेज वायर को हमें वायरिंग टेप की मदद से सेपरेट कर लेना है। पूरे असेंबलिंग में ट्राई करना है कि ड्रोन नीट एंड क्लीन दिखे। सॉफ्ट लैंडिंग के लिए ये फोम का पीस हमें फ्रेम के साथ मिलता है, सो इसे हम आर्म में चिपका लेंगे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि मैं अभी करंट टाइम पे आप लोगों को कुछ पेड सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा हूं। जैसे अगर आपको कोई पार्ट्स का रिक्वायरमेंट है ड्रोन पार्ट्स का, या फिर आपको ड्रोन का प्रोग्रामिंग और सेटअप करवाना है, या फिर आपको ड्रोन में किसी भी तरह का प्रॉब्लम है जिस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन चाहिए, या आप मुझसे डायरेक्टली कंसल्ट करना चाहते हैं, या फिर आप मुझसे अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से कस्टम ड्रोन बिल्ड करवाना चाहते हैं, सारा सर्विसेज अवेलेबल है। सिंपली आपको Hi tech xyz customer support को WhatsApp करना है। WhatsApp नंबर है nine one four two double eight four five one seven. वैसे मैंने WhatsApp का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है, सो डायरेक्टली लिंक पे क्लिक करके आप WhatsApp पे आ सकते हो। WhatsApp पे आने के बाद आप जब भी मैसेज करते हो तो आपको मेरे टीम की तरफ से एक मैसेज जाएगा जिसमें एक लिंक होगा, उस लिंक को क्लिक करके आपको फॉर्म को फिल करना है। फिल करने के बाद customer CARE जो है आपको बेस्ट सॉल्यूशन देगी और रिप्लाई करेगी। अब हमें माउंट करना है इस फ्रेम में इस ड्रोन का ब्रेन, मतलब के स्टैक। स्टैक में है हमारे पास स्पीडी बी का latest F four version three flight controller और 50 एम्पियर BL heli S four in one E S C का कॉम्बो। ESC को फ्रेम में हमें यहाँ माउंट कर लेना है। इस ड्रोन में हम AKK का race ranger 1600 milli watt video transmitter use कर रहे हैं फॉर लॉन्ग रेंज। इसे हमें फ्रेम में पीछे की तरफ यहाँ माउंट कर लेना है। अब हमें मोटर के 3 फेज वायर को कनेक्ट करना है ESC के 3 फेज सोल्डरिंग पैड के साथ। 3 का मैंने पहले ही कर लिया है और एक का मैं करके आप लोगों को दिखा रहा हूं। आपको भी सेम ऐसे ही करना है। ये केबल फ्लाइट कंट्रोलर और ESC को आपस में कनेक्ट करने के लिए है, सो हमें इसे यहाँ कनेक्ट कर लेना है। ये कैपेसिटर ESC के साथ मिलता है, बड़ा वाला टर्मिनल पॉजिटिव है और छोटा वाला टर्मिनल नेगेटिव है। इसे हमें यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेना है और इसके बाद इसी में हम सोल्डरिंग करेंगे XT60 connector और इसी में हमारा बैटरी कनेक्ट होगा। सोल्डरिंग करने के टाइम आपको टर्मिनल का खास ध्यान रखना है। इतना करने के बाद हमने जो ESC से केबल निकाला था उस केबल के साथ हमें अपने फ्लाइट कंट्रोलर को कनेक्ट कर लेना है। यहाँ पे आपको ध्यान देना है कि फ्लाइट कंट्रोलर में एक एरो है जो कि फॉरवर्ड डायरेक्शन को इंडिकेट करता है और ये एरो हमारे फ्रेम के फॉरवर्ड डायरेक्शन पे रहेगा।
इस drone में हम यूज कर रहे हैं रेडियो मास्टर का Zorro express LRS radio transmitter और रेडियो मास्टर का RP one ELRS receiver. Receiver के एंटीना को हम अपने फ्रेम के फ्रंट में जिप टाई की मदद से फिक्स कर रहे हैं। इस रिसीवर को हम डुअल टेप की मदद से यहाँ पर फिक्स कर रहे हैं। इसके बाद हमें इस रिसीवर का कनेक्शन अपने फ्लाइट कंट्रोलर के साथ में करना है। सो आप इस कनेक्शन डायग्राम को देख करके इजीली रिसीवर और अदर इलेक्ट्रॉनिक्स का कनेक्शन फ्लाइट कंट्रोलर के साथ में कर सकते हो। यह है रन कैम का फोनिक्स टू कैमरा मॉड्यूल। इस कैमरा मॉड्यूल को हमें इस कैमरा माउंट प्लेट में लगाना है और ये कैमरा माउंट प्लेट हमें फ्रेम के साथ में ही मिलता है। और जिस स्क्रू का हम यहाँ यूज कर रहे हैं, ये स्क्रू हमें कैमरा मॉड्यूल के साथ में ही मिलता है। इस केबल को हम यहाँ कनेक्ट करेंगे और ये केबल भी हमें कैमरा के साथ में ही मिलता है। इसे हमें अपने फ्लाइट कंट्रोलर के साथ में सोल्डरिंग करके कनेक्ट कर लेना है और कनेक्ट करने के लिए हम उसी वायरिंग डायग्राम का यूज करेंगे जिसे हमने पहले देखा है। अब इसे हमें यहाँ पर माउंट करना है और आना है अपने वीडियो ट्रांसमीटर के कनेक्शन के तरफ। ये केबल हमें इसी वीडियो ट्रांसमीटर के साथ में मिलता है और इसे हमें यहाँ कनेक्ट कर लेना है और इन वायर्स को कनेक्ट करना है अपने फ्लाइट कंट्रोलर के साथ वायरिंग डायग्राम को देखते हुए। इस drone में हम जीपीएस को भी यूज़ करने वाले हैं। सो मैं यहाँ पे यूज़ कर रहा हूँ B N two two zero G P S module. इसे माउंट करने के लिए हमने अपने थ्री डी प्रिंटर से three D printed GPS mount print किया है। जीपीएस के वायर को इसके अंदर से हमें डाल लेना है और जीपीएस को डुअल टेप की मदद से यहाँ पर पेस्ट कर लेना है। अब हमें लेना है M M C X two S M A female connector और इस कनेक्टर को हमें यहाँ से पास करते हुए यहाँ पे टाइट कर लेना है क्योंकि इसके ऊपर हम एंटीना को लगाएंगे। इसके बाद हमें अपने जीपीएस का कनेक्शन करना है फ्लाइट कंट्रोलर के साथ में एंड then इसके बाद हम इस जीपीएस माउंट को अपने फ्रेम में फिक्स करेंगे और कनेक्टर को भी अपने वीटीएक्स के साथ में कनेक्ट कर लेंगे। दोस्तों आप सभी न्यू ईयर बहुत ही मस्ती में बना रहे हो, लेकिन मैं बहुत ज़्यादा सैड हूँ क्योंकि हमने सोचा था कि इस न्यू ईयर आने से पहले हमारा जो सब्सक्राइबर है वो दो लाख क्रॉस कर जाएगा, लेकिन आप लोगों ने साथ नहीं दिया, सपोर्ट नहीं किया, जिसके कारण हमारा जो टारगेट है वो कंप्लीट नहीं हो पाया। लेकिन कुछ लोग हैं जो मेरा साथ देना चाहते हैं और मेरे साथ न्यू ईयर बनाना चाहते हैं, तो उन लोगों से रिक्वेस्ट है यार चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लो, क्योंकि इस ट्वेंटी ट्वेंटी थर्ड में हम बहुत सारे न्यू न्यू कंटेंट्स को अपलोड करने वाले हैं, जिन वीडियोस को आप देख करके बहुत कुछ सीख पाओगे। ये है फ्लाई फिश आरसी का ऑस्प्रे 5.8 गीगाहर्ट्ज 60 mm SMA antenna, जिसे हमें यहाँ पे अच्छे से टाइट कर लेना है। अब हमें अपने drone को प्रोग्रामिंग और रेडियो ट्रांसमीटर को सेटअप करना है। सो इस वीडियो में मैं ये स्किप कर रहा हूँ, अगर आपको करवाना है तो आप Hi tech xyz customer support को कॉन्टेक्ट कर सकते हो। अब हमें प्रोपेलर्स को इंस्टॉल करना है और मैं यहाँ पे यूज कर रहा हूँ 5149 ट्राइब ब्लेड। इसमें दो क्लॉकवाइज है और दो काउंटर क्लॉकवाइज। दोस्तों जो भी drone बनता है आप लोगों के लिए बनाता हूँ, इसलिए अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें। यह है रेडी टू स्काई का बैटरी स्ट्रैप और इस स्ट्रैप को हमें फ्रेम में यहाँ पर लगाना है और इस drone में मैं यूज़ कर रहा हूँ आर लाइन 1550 mAh का सिक्स एस लाइपो बैटरी और इसे चार्ज करने के लिए टूल किट आरसी का M six D A C dual battery charger. Battery को हम यहाँ पर फिक्स करेंगे बैटरी स्ट्राइप की मदद से और बैटरी को फिक्स करते ही हमारा ड्रोन पूरी तरह से तैयार हो जाता है। इस ड्रोन का जो कैमरे का वीडियो फुटेज है वो हम इस fpv गॉगल्स पे देखेंगे और अपने ड्रोन को फ्लाई करेंगे। ये एक चीपेस्ट fpv गॉगल्स है, सो इसमें हमें डीवीआर नहीं मिलता है, मतलब जो fpv देख करके हम फ्लाई कर रहे हैं उसे हम एसडी कार्ड पे रिकॉर्ड नहीं कर सकते। दोस्तों अब हम जानते हैं कि इस ड्रोन को हमें कैसे फ्लाई करना है। सो सबसे पहले हमें अपने रेडियो ट्रांसमीटर के पावर बटन को 4 सेकंड के लिए प्रेस करके रखना है और रेडियो ट्रांसमीटर ऑन हो जाएगा। देन हमें बैटरी को प्लग करना है, फिर हमें इस वाले स्विच से मोड को सेट करना है जिसमें हम फ्लाई करना चाहते हैं और इस वाले स्विच से आर्म करना है। आर्म करते ही हमारा प्रोपेलर रन होने लगेगा। इसके बाद हमें ड्रोन को बैलेंस करते हुए टेक ऑफ करना है और ट्राई करना है कि ड्रोन को हम एक जगह होल्ड रख सकें, क्योंकि स्पीड इसमें बहुत ही ज़्यादा है और सबसे पहले तो हमें होल्ड रखने का ही प्रैक्टिस करना होगा। देन हमें विदाउट fpv गॉगल्स इसको फ्लाई करने का प्रैक्टिस करना होगा और उसके बाद जब हमें कॉन्फिडेंस आ जाएगा तब हम इसे fpv गॉगल्स के साथ में फ्लाई कर सकते हैं। सो, यहाँ पे मैंने कुछ वीडियोस रिकॉर्ड किया है जिससे आप लोगों को इस ड्रोन के स्पीड का अंदाज़ा लग सके। दोस्तों आप लोगों को गलती से भी ड्रोन को इतना फास्ट फ्लाई नहीं करना है, मैंने बस दिखाने के लिए इसे फ्लाई किया है। स्टार्टिंग में आपको ध्यान रखना है कि ड्रोन ज़्यादा दूर ना जाए और बैटरी ओवर डिस्चार्ज ना हो, सो आप बीच-बीच में बैटरी के वोल्टेज को भी चेक करते रहना। अब गौसुल इस fpv गॉगल्स को पहन करके इस ड्रोन को फ्लाई करेगा। fpv का वीडियो गॉगल्स में डायरेक्ट रिकॉर्ड नहीं होता है, सो मैंने जुगाड़ बैठा करके अपने स्मार्टफोन के स्क्रीन रिकॉर्डिंग से इस वीडियो फुटेज को रिकॉर्ड किया है। वीडियो क्वालिटी तो बहुत ही गंदा रिकॉर्ड हुआ है, लेकिन एक्चुअल में fpv गॉगल्स में बहुत ही ज़्यादा neat and clean video footage हम लोगों को देखने को मिलता है और हम इजीली fpv गॉगल्स को पहन करके इस ड्रोन को दूर दूर तक फ्लाई कर सकते हैं। दोस्तों fpv में अभी मैं खुद भी बिगिनर हूँ, सो अभी फ्री स्टाइल नहीं हो पाता है, नॉर्मल ही ड्रोन को फ्लाई कर पाता हूँ और अभी प्रैक्टिस चल रहा है। इन फ्यूचर आप लोगों को फ्री स्टाइल भी देखने को मिलेगा चैनल पे। और ये वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बहुत सारा fpv का वीडियोस आने वाला है, उन सभी के लिए बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लें।